अभी हाल ही में Israel गवर्नमेंट ने USA से F thirty five fighter jets को खरीदने की डील को अनुमति दी है। इस डील की कीमत डॉलर थ्री बिलियन बताई जा रही है, यानी कि 300 करोड़ डॉलर। और ये उस फंड का हिस्सा है जो USA Israel की मिलिट्री को देता है। इस डील के तहत USA Israel को 25 यानी कि 25 F thirty five fighter jets deliver करेगा। इन दोनों देशों के बीच में इसी F thirty five fighter jets को लेकर पहले भी डील्स हो चुकी हैं और उन डील्स में तय हुआ था कि USA Israel को 50 यानी कि 50 F thirty five fighter jets deliver करेगा। रिपोर्ट्स के हिसाब से नवंबर 2022 तक उन 50 फाइटर जेट्स में से 36 फाइटर जेट्स डिलीवर किए जा चुके हैं और जो बाकी के 14 फाइटर जेट्स हैं उन्हें 2024 के अंत तक यानी कि 2024 के अंत तक डिलीवर कर दिया जाएगा। तो वो 50 F thirty five fighter jets और ये 25 F thirty five fighter jets को मिलाकर टोटल हो जाएंगे 75 F thirty five fighter jets जो कि Israel के पास फ्यूचर में हो जाएंगे। ये F thirty five fighter jets बहुत ही पावरफुल फाइटर जेट्स हैं और ये फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट्स हैं। इनकी एक खासियत ये है कि ये अपने दुश्मन के इलाके में जब एंटर करते हैं तो वहाँ के रडार सिस्टम इसको डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं, तो इसे जो भी अपनी गतिविधियाँ करनी होती हैं ये करके वापस अपने इलाके में चला आता है। एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो F thirty five fighter jets होते हैं उनके तीन वेरिएंट्स होते हैं, F thirty five A, F thirty five B और एफ थर्टी फाइव सी। पर जो Israel को मिल रहा है वो है एफ थर्टी फाइव आई। अब आप ये सोच रहे होंगे कि वेरिएंट्स अगर तीन हैं, F thirty five A, F thirty five B और एफ थर्टी फाइव सी, तो ये एफ थर्टी फाइव आई क्या है? इस बात को समझने के लिए आपको इन दो नामों पे गौर करना पड़ेगा, लॉकहीड मार्टिन और Pratt and Whitney. Lockheed Martin इस एयरक्राफ्ट का मैन्युफैक्चरर है और प्रैट एंड विटनी इस एयरक्राफ्ट के इंजन का मैन्युफैक्चरर है। तो Lockheed Martin, Pratt and Whitney, USA government और Israel गवर्नमेंट के बीच में जो अग्रीमेंट हुआ है उसमें ये बात तय की गई है कि Israel अपने हिसाब से मॉडिफिकेशंस कर सकेगा ताकि वो अपने कंट्री में इसको अपने सहूलियत से यूज़ कर सके। इसके लिए Israel के डिफेंस इंडस्ट्री के जो एक्सपर्ट्स हैं वो लॉकहीड मार्टिन और प्रैट एंड विटनी के साथ मिलकर काम करेंगे ताकि जो भी मॉडिफिकेशंस करनी होगी वो उसमें कर सकें। तो जो एफ थर्टी फाइव आई है वो actually F thirty five A का मॉडिफाइड वर्जन है। एफ थर्टी फाइव आई इसे Israel में अदीर भी बोलते हैं। अदीर, इसका ये मतलब होता है माइटी। माइटी का मतलब होता है पावरफुल, रोबस्ट, जो किसी से भी टक्कर ले सके। अब अगला सवाल दिमाग में ये आता है कि आखिरकार ऐसी क्या बात है जो Israel को इतने F thirty five fighter jets की ज़रूरत पड़ रही है। दरअसल Israel यूएस के बाद वो पहला देश है जिसके पास F thirty five fighter jets आए। वो पहला देश है जिसने इसे कॉम्बैट में यूज़ किया। इनफैक्ट मिडिल ईस्ट में ये इकलौता देश है जिसके पास F thirty five fighter jets हैं। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ये फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट्स हैं।
Israel के जो पड़ोसी मुल्क हैं उनके साथ Israel का कोई बहुत अच्छे ताल्लुकात नहीं है, इसलिए उसके ऊपर हमेशा खतरा बना होता है कि कभी भी अटैक हो सकता है। तो उन अटैक्स को काउंटर करने के लिए, अपने पड़ोसी मुल्क पे चेक्स रखने के लिए उसे F-35 fighter jets की ज़रूरत पड़ती है। Israel के पास जो अभी तक फाइटर जेट्स थे वो फोर्थ जनरेशन फाइटर जेट्स थे, तो उसको अपने मिलिट्री की पावर को बढ़ाना था। तो यूएस से जो एड मिल रहा है उसके तहत वो F-35 fighter jets को अपने पास रख रहा है और उनकी काउंट को बढ़ा करके वो अपने पड़ोसी मुल्कों पे चेक रखेगा ताकि कोई फ्यूचर में अटैक हो उस पर तो उसे काउंटर कर सके।